Rajasthan के I P S pankaj chaudhary का दाव उन्हीं पर ही भारी पड़ गया। हाईकोर्ट ने पंकज चौधरी पर पचास हजार रुपए की पेनल्टी लगाई है। जी हां, अब आपको लग रहा होगा कि ऐसा क्यों हुआ, तो चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल I P S pankaj chaudhary ने तबादले से जुड़े मामले को लेकर हाईकोर्ट की जयपुर पीठ में एक याचिका दायर की थी। इस याचिका को हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया। हाईकोर्ट का कहना है कि याचिकाकर्ता को कैट ने अंतरिम आदेश दे रखा है, ऐसे में उन्हें केंद्रीय प्रशासनिक ट्रिब्यूनल यानी कैट के समक्ष ही याचिका दायर करनी चाहिए थी। जस्टिस पंकज भंडारी और जस्टिस समीर जैन ने आदेश देते हुए यह भी कहा, हर बात के लिए कोर्ट आना ठीक नहीं है, इससे कोर्ट का वक्त बर्बाद होता है। यह कहते हुए खंडपीठ ने I P S pankaj chaudhary पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया। जुर्माने की राशि उन्हें एक महीने के अंदर Rajasthan state legal services authority की जयपुर पीठ में जमा करवानी होगी। आपको बता दें कि उदयपुर हत्याकांड के बाद राजस्थान सरकार ने बत्तीस I P S अधिकारियों का ट्रांसफर कर दस जिलों के एस पी बदले थे। इसमें I P S pankaj chaudhary का तबादला कमांडेंट पद से एस पी कम्युनिटी पुलिसिंग में कर दिया गया था। इसके बाद पंकज चौधरी कैट में चले गए और सात जुलाई को कैट ने उनके पक्ष में अंतरिम फैसला देते हुए कहा कि अगर वो रिलीव नहीं हुए हैं तो कमांडेंट पद पर कंटिन्यू कर सकते हैं। ऐसे में पंकज चौधरी फिर से एस डी आर एफ पहुंचे और काम को लगातार जारी रखते हुए उन्होंने आठ जुलाई को एस डी आर एफ की मासिक समीक्षा बैठक भी ले ली। जब मामला पुलिस मुख्यालय पहुंचा तो एस डी आर एफ में कमांडेंट पद पर लगाए गए राजकुमार गुप्ता ने फिर से काम शुरू कर दिया। इसके बाद I P S Chaudhary ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की, लेकिन कोर्ट से भी चौधरी को निराश होना पड़ा और अब जुर्माना भी देना होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.